दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साल 2009 में रिलीज हुई एक psychological thriller movie after life की। ये कहानी एलियट नाम के एक आदमी की है, जो कि एक फ्यूनरल हाउस का मालिक है। उसका काम मरे हुए लोगों को उनके अंतिम संस्कार के लिए उन्हें तैयार करना था, ताकि वो अपने अंतिम समय में अच्छे दिख सके। एलियट डेड बॉडीज को काफी अच्छी तरह से ट्रीट करता था। वो उनसे एक दोस्त की तरह बात करता था और उन्हें बड़े ही प्यार से तैयार भी करता था। वेल, इस सबसे हमें ये तो समझ आ जाता है कि एलियट ये काम कई सालों से कर रहा है। दूसरी ओर हम movie की लीड एक्ट्रेस एक प्राइमरी स्कूल की टीचर एना को देखते हैं। एना अपने बॉयफ्रेंड पॉल के साथ लिव इन में रहती है। वेल, एक दिन हम देखते हैं कि एना और पॉल इंटीमेट हो रहे होते हैं। पॉल तो इस चीज को एंजॉय कर रहा था, लेकिन एना बिल्कुल भी एंजॉय नहीं कर रही थी। जब पॉल उससे पूछता है कि आखिर तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है, तो एना उसे कुछ भी नहीं बताती है और बस वहां से चुपचाप चली जाती है। आगे हम एना को उसकी एक फेवरेट स्टूडेंट जैक के साथ देखते हैं। जैक, जिसका बर्ताव काफी ज्यादा अजीब और मिस्टीरियस होता है। वेल, स्कूल खत्म होने के बाद एना को अपने पियानो टीचर के फ्यूनरल में जाना था और तभी जब वो जैक को स्कूल के बाहर देखती है तो वो उससे पूछती है कि क्या मैं तुम्हें घर छोड़ दूं, लेकिन जैक उसके साथ जाने से मना कर देता है, जिसके बाद एना अपने टीचर के फ्यूनरल के लिए निकल जाती है। इसी बीच वो रास्ते से कुछ मेडिसिन लेती है और वहीं पास के एक पार्लर में जाकर अपने बालों को रेड भी करवा लेती है। एना जब फ्यूनरल में पहुंचती है तो एना को यहाँ पर काफी अजीब फील हो रहा था, जैसे कि उसका पियानो टीचर अभी भी सांस ले रहा हो। वेल, वहीं पास खड़ा एलियट एना की इन सारी अजीबोगरीब हरकतों को देख रहा होता है। खैर, उसी शाम एना को उसका बॉयफ्रेंड पॉल उसे एक एक्सपेंसिव डिनर के लिए इनवाइट करता है, क्योंकि आज वो एना को शादी के लिए प्रपोज करने वाला था, क्योंकि हाल ही में पॉल का प्रमोशन हुआ था जिसके लिए वो शिकागो शिफ्ट होने वाला था। लेकिन मामला यहाँ पर बिल्कुल खराब हो जाता है, क्योंकि एना को लगता है कि पॉल उसे ये सब पहले भी बता सकता था, लेकिन शायद पॉल ने इसलिए इतना एक्सपेंसिव डिनर प्लान किया ताकि एना उसे मना न कर पाए। इसके बाद बातों ही बातों में दोनों के बीच लड़ाई काफी बढ़ जाती है और एना पॉल की बात बिना सुने ही वहां से चली जाती है। बाहर का मौसम काफी ज्यादा खराब था और एना गुस्से के चलते गाड़ी बहुत तेज चला रही थी। इसी बीच एना अपना फोन निकालती है और उस पर एक नंबर डायल करने लगती है, लेकिन थोड़ी ही देर बाद उसके चारों तरफ अंधेरा छा जाता है, यानी कि अब एना का एक्सीडेंट हो चुका था। movie के अगले सीन में हम वापस से एलियट को देखते हैं, जिसके पास अब फ्यूनरल के लिए एक नई बॉडी आई होती है और ये बॉडी किसी और की नहीं बल्कि एना की ही होती है। अब हम देखते हैं कि एलियट एक कैंची की हेल्प से एना की ड्रेस को हटाने लगता है और उस ड्रेस के अंदर एना ने एक बहुत ही प्यारी सी एक रेड कलर की ड्रेस पहनी हुई थी। एना के सर पर एक गहरा घाव भी होता है। इसी बीच जब एना को होश आता है तो वो एलियट से पूछती है कि मैं आखिर कहाँ पर हूँ, तो एलियट उसे बताता है कि आठ घंटे पहले तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ था और अब तुम मर चुकी हो। लेकिन एलियट की बातों पर एना को बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा था, क्योंकि वो एलियट से बात भी कर पा रही थी और उसे सुन भी पा रही थी। तो एलियट उसे यकीन दिलाने के लिए एना को उसका डेथ सर्टिफिकेट दिखाता है, साथ ही उसे कहता है कि दो दिन बाद तुम्हारा अंतिम संस्कार होना है और तब तक तुम्हारी आत्मा तुम्हारी बॉडी पर ही रहेगी, और मैं तुमसे बात इसलिए कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कुछ ऐसी शक्तियां हैं जिनकी हेल्प से मैं जिंदगी और मौत के बीच फंसी आत्माओं से बात कर सकता हूँ। और इतना कहकर एलियट वहां से चला जाता है। लेकिन एना को अभी भी यकीन नहीं हो रहा था कि वो मर चुकी है। उसे अब भी यही लग रहा था कि वो बस एक डरावना सपना देख रही है।
वहीं दूसरी ओर हम पॉल को देखते हैं जिसे अब तक पता ही नहीं था कि एना मर चुकी है। वो एना के नंबर पर कॉल करता है, लेकिन एना का फोन अब एलियट के पास था। जैसे ही वो पॉल का कॉल देखता है वो उसे कट कर देता है, जिसके बाद पॉल पहुंचता है सीधा एना के घर, जहां पर उसे एना की मां से पता चलता है कि कल रात एना की डेथ हो गई है। वैसे तो पॉल इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं था, लेकिन फिर भी वो एना की डेथ के बारे में सुनकर काफी ज्यादा दुखी हो जाता है। यहाँ पर हम एना की माँ को एकदम नॉर्मल देख पा रहे थे, मानो उसे एना की मौत का बिल्कुल भी दुख ना हो। वहीं दूसरी ओर हम फिर से एलियट को देख पाते हैं जो एना की डेड बॉडी को फ्यूनरल के लिए तैयार कर रहा था, और जब वो एना के घाव को सिल रहा होता है तो एना को इस चीज का बिल्कुल भी एहसास नहीं हो रहा था, क्योंकि एलियट ने एना को एक ऐसे ड्रग का इंजेक्शन लगाया था जिससे उसकी मसल एकदम रिलैक्स हो जाती थी और उसे बिल्कुल भी दर्द का एहसास नहीं होता है। इसके बाद जब एना की मॉम उसे देखने के लिए आती है तो अब वो एना को देखकर काफी ज्यादा दुखी हो रही होती है। साथ ही वो उससे कंप्लेन भी करती है कि अब तुम्हारे बिना मेरा ख्याल कौन रखेगा। इसके साथ ही वो मिस्टर एलियट से कहती है कि वो एना की रेड बालों को फिर से काला कर दे, क्योंकि वो रेड बालों में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। अब आगे हम देखते हैं कि पॉल एलियट के पास जाता है ताकि वो एना की बॉडी को देख सके, लेकिन एलियट उसे एना के पास जाने नहीं देता है, क्योंकि उसने सिर्फ डेड बॉडीज के फैमिली मेंबर्स को ही अलाउ किया था और पॉल एना की फैमिली मेंबर्स में से नहीं था, क्योंकि अभी भी पॉल की एंगेजमेंट एना से नहीं हुई थी। लेकिन अंदर एना पॉल की आवाज सुनकर जोर जोर से चीखने लगती है और पॉल को आवाज लगाने लगती है, लेकिन उसकी आवाज पॉल तक नहीं पहुंच रही थी। इसके बाद जब पॉल वहां से चला जाता है तब एना एलियट से पूछती है कि तुमने मुझे पॉल से क्यों नहीं मिलने दिया। तो एलियट उससे कहता है कि तुम अब मर चुकी हो और मेरे अलावा तुम्हें कोई और नहीं सुन सकता, लेकिन अगर तुम अपने चाहने वालों से अटैच रहोगी तो तुम्हारी आत्मा यहीं पर फंस के रह जाएगी। एना को लगता है कि एलियट ये सब बकवास कर रहा है और अभी भी मैं जिंदा हूँ, शायद उसने मुझे कोई ड्रग दिया है जिसकी वजह से मुझे कुछ भी महसूस नहीं हो रहा है और ना ही मैं खुद को चोट पहुंचा पा रही हूँ। दूसरी ओर पॉल अपने फ्रेंड की मदद लेने के लिए पुलिस स्टेशन जाता है जो कि एक पुलिस ऑफिसर है। वो उससे एना से मिलने के लिए परमिशन मांगता है, लेकिन उसे एना से मिलने की परमिशन नहीं दी जाती। इसके बाद हम देखते हैं कि एना पास पड़ी एक कैंची को उठाती है और आगे बढ़ती है। तभी उसे वहां पर एक दूसरी बूढ़ी औरत की एक डेड बॉडी दिखाई पड़ती है, जिसे देखकर वो काफी ज्यादा घबरा जाती है। लेकिन इसके बावजूद वो एलियट के वापस आने का इंतजार करती है ताकि वो उस पर हमला करके यहाँ से भाग सके। लेकिन एलियट एना के हमले से बच जाता है और उसे फिर से बताने की कोशिश करता है कि वो अब मर चुकी है। एना अब भी उसकी बात मानने के लिए तैयार नहीं थी, क्योंकि अब भी वो सांसें ले पा रही थी। जिसके बाद एना को एक डरावना सपना आता है जिसमें वो उसी बूढ़ी औरत की डेड बॉडी को जिंदा देख पाती है, जिसे देखकर वो सुबह घबरा गई थी। फिर वो सोचती है कि अगर मैं मर चुकी हूँ तो मैं सपना कैसे देख सकती हूँ। तो अगली सुबह जब एना की आंख खुलती है तो वो गुस्से में आकर पास रखी सभी चीजों को फेंकना स्टार्ट कर देती है और ये सीन यहीं पर खत्म हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि पॉल को भी एक अजीब सा सपना आता है जिसमें एना एक हाथ में चाकू और दूसरे हाथ में खुद का दिल लिए हुए खड़ी होती है, जिसे देखकर पॉल काफी घबरा जाता है।
अब दूसरी ओर एलियट जब एना के पास होता है और वो अपनी कार में फ्यूल डलवाने के लिए जाने वाला होता है, तभी एना स्मार्टली उसकी जेब से चुपके से उस रूम की चाबी को निकाल लेती है, जिसके बाद वो सीधे पहुंच जाती है एलियट के ऑफिस, जहां से वो पॉल को कॉल करती है और उसे बताती है कि मैं एना बोल रही हूँ और अभी भी जिंदा हूँ। लेकिन पॉल को लग रहा था कि कोई एना बनकर उसके साथ मजाक कर रहा है और इसीलिए वो फोन को कट कर देता है। पॉल की इस हरकत से एना काफी ज्यादा हर्ट हो जाती है। इसी बीच वहां पर एलियट आता है और एना को आईने के पास लेकर जाता है और उसे कहता है कि देखो तुम मर चुकी हो और अब तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम सब कुछ भूलकर अपनी मौत को स्वीकार कर लो। तभी हम नोटिस करते हैं कि एना की सांसों से निकली भाप आईने में जम रही थी। इससे हमें एक चीज तो क्लियर हो जाती है कि एना अभी भी जिंदा है, लेकिन अभी तक हमें एलियट के मकसद के बारे में पता नहीं चला है। वेल, यहाँ पर इसके पहले कि एना को पता चलता तभी एलियट चुपके से उस भाप को वहां से हटा देता है। अब यहाँ पर घर के नीचे एना का वही फेवरेट स्टूडेंट जैक खड़ा होता है और वो एना को देख लेता है और एना ने भी अब ये बात मान ली थी कि वो मर चुकी है, इसलिए अब वो एलियट का साथ दे रही थी। जिसके बाद हम देखते हैं कि एलियट एना के रेड वालों को फिर से ब्लैक कर देता है। थोड़ी देर बाद एना सैडली उससे पूछती है कि क्या मेरी मॉम मेरे मरने पर रोई थी, जिस पर एलियट एना को बताता है कि नहीं, तुम्हारी माँ तुम्हारी डेथ पर बिल्कुल भी नहीं रोई। तो वो पूछती है कि क्या पॉल मेरी डेथ पर रोया था, लेकिन यहाँ पर एलियट एना से झूठ कह देता है कि पॉल भी तुम्हारी डेथ पर नहीं रोया। अब ये सारी बातें सुनकर एना एकदम टूट जाती है, जिसके बाद एलियट फिर से एना को वही ड्रग का इंजेक्शन दे देता है। दूसरी ओर हम पॉल को एना के स्कूल में देखते हैं जहां पर वो उसकी चीजों को लेने गया था। स्कूल में उसे वही छोटा बच्चा जैक उसे मिलता है जो उसे बताता है कि उसने एना मैडम को एक फ्यूनरल हाउस में देखा था, वो रेड ड्रेस पहने खड़ी हुई थी। लेकिन पॉल को ये सारी बातें बकवास लगती है और वो उल्टा जैक को एक थप्पड़ जड़ देता है, जिस पर बाद में उसे काफी अफसोस भी होता है। अब हम देखते हैं कि एना के साथ एक पुलिस ऑफिसर के भाई की डेड बॉडी भी थी, जिसे देखने के लिए वो पुलिस ऑफिसर भी आया हुआ था। इसी बीच उस पुलिस ऑफिसर को एना की बॉडी हिलती हुई नजर आई, लेकिन जब उसने एना की हार्ट बीट चेक की तो उसे लगा कि शायद उसका ये भ्रम था। वहीं पॉल एक बार फिर से कोशिश करता है और अपने पुलिस ऑफिसर दोस्त से मदद करने को कहता है, क्योंकि पॉल को जैक की उस रेड ड्रेस वाली बात से याद आया कि लास्ट टाइम जब वो एना से मिला था तब उसने रेड ड्रेस ही पहनी थी। पॉल ये सारी बातें अपने दोस्त को बताता है, जिस पर एक बार के लिए तो उसका दोस्त कन्विंस भी हो जाता है। लेकिन यहाँ पर वही पुलिस ऑफिसर था जिसके भाई की डेड बॉडी एना के साथ थी और वो कहता है कि उसने एना की डेड बॉडी को देखी है और वो अब मर चुकी है। और जब पॉल को कोई रास्ता नजर नहीं आता तो वो बुरी तरह से टूट जाता है। आगे हम वो छोटे बच्चे जैक को देखते हैं जो मौत के कॉन्सेप्ट में काफी इंटरेस्ट ले रहा होता है। वो फ्यूनरल हाउस भी आता जाता रहता है, शायद इसीलिए वो एलियट से और उसके काम से काफी ज्यादा प्रभावित था। इसी दौरान एलियट उससे एक बात कहता है जो उसके दिमाग में एकदम बस जाती है। वो कहता है कि मैं मरे हुए लोगों को उनके फ्यूनरल के लिए तैयार करता हूँ जो लोग अंदर से मर चुके हैं। मेरे पास अब कोई और रास्ता नहीं है। ये वो लोग हैं जो हमारे आसपास गंदगी फैलाते हैं और उस ऑक्सीजन को वेस्ट करते हैं जो उन लोगों के लिए है जो सच में जीना चाहते हैं। एलियट भी जैक की इस दिलचस्पी को देखते हुए वो जैक से कहता है कि मैं तुम्हें काम सिखाने के लिए तैयार हूँ अगर तुम सीखना चाहो तो, जिस पर जैक भी एलियट के इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है।
अब एना जो रिग्रेट और गिल्ट में थी, वो ये सोच रही होती है कि अगर मैं ज़िंदा होती तो अपनी लाइफ को बेहतर तरीके से जीती। इसलिए वो एलियट से कहती है कि वो भी खुशी से जीना चाहती थी। तो एलियट उससे कहता है कि तुम्हारी लाइफ में तुमसे प्यार करने वाले बहुत लोग थे, मगर फिर भी तुम खुश नहीं थी। इस पर एना उससे कहती है कि उसे अपनी गलतियों का एहसास हो गया है। तो एलियट उससे कहता है कि अगर उसे दूसरा मौका मिले जीने का तो वो क्या करेगी, और उसके तुरंत बाद वो एना को रूम के बाहर ले जाता है। लेकिन जैसे ही एना रूम के बाहर जाती है, एक हेलुसिनेशन के डर से वापस उसी रूम में आ जाती है और कहती है कि अच्छा हुआ मैं मर गई। और अब एना ने अपनी मौत को पूरी तरह से एक्सेप्ट कर लिया था और फ्यूनरल के लिए बिल्कुल तैयार हो गई थी। अब जब आखिरी बार एलियट एना को आईने पर उसका चेहरा दिखाता है तो इस बार एना शीशे के रिफ्लेक्शन में अपनी सांसों को देख लेती है और तभी उसे रियलाइज होता है कि वो अब भी ज़िंदा है। लेकिन इसके पहले कि वो कुछ कर पाती, एलियट उसे ड्रग देकर उसे बेहोश कर देता है और इसी के साथ उसका फ्यूनरल भी खत्म हो जाता है। अब एना के जाने से पॉल पूरी तरह से टूट गया है और एना के शोक से बाहर नहीं निकल पा रहा था। एलियट उसे समझाता है लेकिन वो उसकी एक भी बात नहीं सुनता और उसे शायद मिसबिहेव भी करने लगता है। तो एक दिन जब पॉल शराब के नशे में डूबा होता है तो एलियट उसे कहता है कि एना अभी भी ज़िंदा है और वो पॉल को उसके पास जाने को कहता है। फिर हम देखते हैं कि पॉल शराब के नशे में कब्रिस्तान पहुंचता है जहां पर एना को दफनाया गया था और मे बी पॉल एना को बचाने में कामयाब हो जाता है। लेकिन कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती, movie का एक और ट्विस्ट अभी भी बाकी था। जैसे ही पॉल अपनी आंखें खोलता है तो वो खुद को एलियट के बेसमेंट में पाता है, ठीक उसी जगह जहां पर एना को रखा गया था। और इस वक्त एलियट पॉल के शरीर को फ्यूनरल के लिए तैयार कर रहा था। इसका मतलब ये था कि पॉल एना से मिलने कभी कब्रिस्तान पहुंचा ही नहीं था, ये सब उसका हेलुसिनेशन था। एलियट ने पॉल का एक्सीडेंट ठीक उसी तरह करवा दिया जिस तरह उसने एना का करवाया था। अब वो पॉल को सारी बात बताता है कि वो अंदर से मरे हुए लोगों को एक और मौका देता है जिंदगी जीने का, और देखता है कि वो लोग खुद को बदलते हैं या नहीं। लेकिन जब वो अपने आप को नहीं बदलते हैं तो एलियट उन्हें मार देता है और यही वो पॉल के साथ करने वाला है। साथ ही पॉल को वो अपनी पूरी प्रोसेस के बारे में भी बताता है कि कैसे उसने दोनों को ड्रग्स देकर उन्हें मरा हुआ दिखा दिया। ये सब बताने के बाद वो पॉल को भी फ्यूनरल के लिए तैयार करने लगता है। और जैक जो एलियट से पूरी तरह से प्रभावित है, बेसिकली ये सारी बातें जो एलियट ने पॉल को बताई वो सारी बातें जैक के लिए थी, क्योंकि वो ये सब कुछ देख रहा है और शायद फ्यूचर में वही एलियट के काम को कंटिन्यू करेगा और एलियट की तरह ही एक सीरियल किलर बन जाएगा। और इसी के साथ ये movie यहीं पर खत्म हो जाती है।